करती हूँ अपने ब्लॉग Life Of Lina में। तो देखिए, मुझे मतलब बिल्कुल पसंद नहीं है कि मैं दूसरे के मतलब कोई भी अगर लाइफ में तकलीफ़ चल रही है या किसी के घर में झगड़े हुए हैं तो मैं रिएक्शन बनाऊं। लेकिन जब भी मैं अपना मतलब यूट्यूब खोल रही हूँ तो सारा मतलब क्रिएटर हो गया, रिएक्शन चैनल वाले हो गए, बस खाली जगत दीदी, मनीषा और सचिन का जो वीडियो वायरल हो रहा है, सब लोग जो है ना मनीषा और सचिन के पक्ष में खड़े हुए हैं, जितने भी क्रिएटर हैं। लेकिन आ, मैं मतलब ना नेहा के पक्ष में हूँ, ना मनीषा और ना सचिन के पक्ष में हूँ। और मैं ये बोलना चाहती हूँ कि अगर सचिन जो मतलब इतना दिन से तो वो अपनी बीवी को बहुत प्रताड़ना करके रखा, बहुत प्रताड़ित किया, जो उसके चेहरा पे झलकता था। मनीषा वेल एजुकेटेड है, बहुत प्यारी है, इतनी प्यारी बीवी को होते हुए भी आ, क्यों मतलब तुम्हें नेहा का और जगत दीदी का साथ लेना पड़ा। और बार बार भोपाल जाते थे और बार बार उसके यहाँ मतलब कोई भी फंक्शन में नाचना गाना, यहाँ तक कि मैंने एक वीडियो में भी देखा तनिष्क के गहने वगैरह देना। और जो जगत दीदी है और उसके जैसा तो भाई मतलब खोजने से भी नहीं मिलेगा, और इतना ज़्यादा भाई का सपोर्ट, तो फिर क्या ज़रूरत पड़ गई सचिन को भाई बना लेने का। और अंदर से क्या बात है, बस बहुत सारे खबरें उड़ करके आ रही है। और कभी कभी लगता है जैसे नेहा की सगाई हो गई तब तक तो सचिन बहुत चुप था कि जब तक नेहा की ये जगत दीदी की सगाई नहीं हुई थी तब तक सचिन मतलब कोई भी नेहा के जगत दीदी के प्रति कोई भी मतलब शिकायत नहीं, कुछ नहीं। लेकिन जैसे उसका एंगेजमेंट हुआ वो पहुंच गया वहां पर, तब कहीं ना कहीं जो जगत दीदी की माँ है तो उसे लगा होगा कि इन लोगों का अफेयर चल रहा है, तो कहीं ये सगाई के दिन आकर के सारा चीज खुलासा नहीं हो जाए, तभी उसकी माँ ना धक्के दे करके निकाली होगी। और आप लोग जो वीडियो बना रहे हैं ना, तो सच्चाई यही है कि लगा कि अपनी बेटी को फिर से हम लोग शादी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ सामने आ जाएगा। तो वो उसकी मदर भी डर गई और जगत दीदी भी अपने मतलब फ्लाइट मोड में अपने फ़ोन को डाल दी। तो बस यही चीज़ ना ये सचिन को बहुत पिंच किया कि हम एक साल से उसके साथ जुड़े हुए थे, जो भी अफेयर रहा हो, मुझे तो नहीं लगता है कि भाई बहन का होगा अफेयर। तभी इंगेजमेंट में उसकी मदर भी आने नहीं दी, भाई भी नहीं आने दिया। और तब जो सचिन ना मतलब जब देखा कि अब तो नेहा जो है जगत दीदी जो है दूसरे के मतलब होने जा रही है, तो कहीं ना कहीं इसका आत्मा फटने लगा। और कि डेढ़ साल से अपनी पत्नी को छोड़कर जगत दीदी का के पीछे ये दीवाना था और सारी बातें खुल करके सामने लाने लगा। और क्यों कहीं मतलब जगत दीदी शादी कर रही है तो दूसरे का मतलब किसी दूसरे की होने जा रही है, कहीं ना कहीं ये आ, सचिन भाई जो है उनको बर्दाश्त नहीं हुआ। और वो मतलब मनीषा बहुत सीधी है, मनीषा इतनी सीधी है ना कि तुम तो डेढ़ साल से मनीषा को वैल्यू नहीं दिए, और जब जगत दीदी से तुम्हारा रिलेशन खराब हुआ तो तुम लेकर के आ रहे हो अपनी प्यारी सी बीबी को और जो तुम मतलब अपनी भाषा है उससे बुलवा रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं तुम भी बीमार पड़े हो। जब तुम्हारा दिल टूटा तो तुम आईसीयू में भर्ती हो गए। और बहुत मतलब ये यूट्यूब खोलिए ना मतलब देखिए यूट्यूब इतना अच्छा प्लेटफॉर्म है कि अच्छे अच्छे कंटेंट डालो और इतनी गंदगी मतलब देख करके मन एकदम देखिए हम लोग तो एज में बड़े हैं, लेकिन इस तरह की जो मतलब बातें हो रही है कि एक शादीशुदा मर्द होते हुए मैं तो हंड्रेड परसेंट गलती दूँगी ये सचिन को और मनी ना जगत दीदी को गलती दूँगी, ना हम मनीषा को गलती दूँगी और ये मैं गलती दूँगी सचिन को, तुम्हारी इतनी प्यारी बीवी है तो तुम क्यों मुँह मारने के लिए चले गए। और जहाँ तक जगत दीदी का सवाल है कि तुम तुम जो बोलती हो मेरा भाई है, मेरा प्यारा भाई है, तुम्हारे पास तो इतने प्यारे प्यारे भाई हैं, शायद दुनिया में इतना प्यार करने वाला भाई नहीं मिलेगा, तो तुम्हें ऐसा कौन सी ज़रूरत पड़ गई कि नकली भाई बना बना करके गले मिल रही हो। तो कहीं ना कहीं इसी बात का बहुत ज़्यादा मतलब झंझट हुआ है कि कहीं ये डेढ़ साल का जो प्यार था तो कहीं एंगेजमेंट के दिन पहुंच करके इसका खुलासा नहीं हो जाए, इसलिए ये सचिन को धक्के मार करके निकाला गया। और आप लोग जो जगत दीदी का पक्ष ले रहे हो ना, तो ये कहीं ना कहीं ये ज़्यादा मतलब ये सचिन का गलती है और सचिन को ट्रोल करो और सारा गलती उसी का है जो शादीशुदा होते हुए भी और सही सही में इतनी प्यारी बीवी है, न्यूली कपल हो तुम लोग, और क्या ज़रूरी थी कि मतलब नैन मटक्का करने की। तो कहीं ना कहीं ये बहुत गलत है। और जब इसकी शादी होने जा रही है तब इसे लग रहा है कि मेरा तो इतना प्यार था, कहीं ना कहीं वो टूटा है और सारा चीज़ जो है वो बाहर लेकर के आ रहा है। और जब तक दोस्ती थी तो उसका बहुत बड़ाई करता था। बस यही मैं वीडियो के माध्यम से बोलती हूँ कि मतलब इस तरह की जो कंटेंट जो है ना, इसको अवॉइड करें जितना से जितना मतलब है ना आप लोग वीडियो बनाएं कि इस तरह का कंटेंट हम लोग को जब भी यूट्यूब खोले तो देखने को नहीं मिले। बहुत गंदगी फैला करके इन क्रिएटर ने रखा है। और पैसा ही कमाना सबसे बड़ा बात नहीं होता, तुम लोग तो इज्जत को ताक पे रख करके ये सब जो है ना कमा रहे हो। और जहाँ तक सचिन की माँ की बात करें, उसकी होल फैमिली जो है ना, बस सिर्फ शिकायत आप देखिएगा, उसकी मदर है, मदर भी सारा दिन मेरा बेटा ऐसा किया, छोटा वाला बेट बहू इतनी खराब है, फिर उसकी बहन का वीडियो आएगा मेरा भाई को, बस ये लोग मतलब लड़ाई झगड़ा अंदर से कुछ नहीं है, लेकिन ये लोग गंदगी फैला करके और पूरे मतलब यूट्यूब को बुड़बक बना बना करके ये लोग पैसा कमा रहे हैं और अपनी फैमिली को इज्जत इन लोग खुद पहले से ताक पे रखे हैं और बहुत गंदगी लगता है। और ठीक है, जगत दीदी को मतलब आप लोग बहुत ज़्यादा ट्रोल कर रहे हो तो कहीं ना कहीं सचिन को भी बायकाट करो और ऐसी वीडियो बंद होनी चाहिए यूट्यूब पर। और मैं अपनी वीडियो के माध्यम से यही कहना चाहती हूँ।